नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे भिन्न का गुणा एवं भाग। तो देखिए, भिन्न का गुणा ये दो भिन्ने हैं, पाँच बटा तीन और चार बटा सात। तो इनकी गुणा कैसे करेंगे? इसको कहते हैं ऊपर ये भिन्न है तो इसको कहते हैं अंश और नीचे इसे कहते हैं हर। तो दो भिन्नों की जब आपस में गुणा करते हैं तो हर की हर से गुणा करते हैं और अंश की गुणा अंश से करते हैं। तो दो भिन्ने हैं तो दो भिन्नों में इन दोनों हरों की गुणा आपस में कर देंगे तो कितना होगा, सात तिया इक्कीस, और इन दोनों हरों की गुणा आपस में कर देंगे कितना होगा, पाँच चौक बीस। बस यही हमारा आंसर होगा। देखिए दूसरा क्वेश्चन देखिए, दो बटा सात पहली भिन्न है और दूसरी भिन्न है पाँच बटा आठ। ठीक है, तो इसे कैसे करेंगे? देखिए इसमें दो से आठ कट जाएगा तो दो से आठ काट लेंगे, दो एकम दो, दो चौक आठ। ठीक है, एक की गुणा अब पाँच से करेंगे, अंश की गुणा अंश से करते हैं, हर की गुणा हर से करते हैं। तो एक की गुणा पाँच से करेंगे पाँच और चार की गुणा सात से करेंगे तो ये सात चौक अट्ठाईस। तो यही हमारा आंसर होगा। नेक्स्ट देखिए, तीन बटा सात और चार बटा पाँच। तो हर, हर की गुणा हर से करेंगे, अंश की गुणा अंश से, इनकी गुणा इनसे, तो सात पंजा पैंतीस और अंश की गुणा इस अंश से कर देंगे तो तीन चौक बारह। तो ये होगा हमारा आंसर। अब देखिए भिन्न की गुणा आप सीख गए होंगे, तो अब चलिए करते हैं भिन्न का भाग। तो ये सवाल है हमारा भिन्न का भाग पाँच बटा बारह और दो बटा सात। देखिए इसे दो तरीके से कर सकते हैं। जब हम डायरेक्ट करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, पाँच की गुणा सात से कर देंगे तो हो जाएगा पाँच सत्ता पैंतीस, और दो की गुणा इस बारह से कर देंगे तो दो की गुणा बारह से करेंगे तो बारह दूनी चौबीस। ठीक है, मैं दूसरी, दूसरे वाले सवाल में एक दूसरा मेथड बताऊंगा जिससे भी आप गुणा कर सकते हैं।
ये है तीन बटा आठ भाग चार बटा सात बटा चार, ठीक है। अब हमें भाग करना है तो या तो हम इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तीन की गुणा चार से और सात की गुणा आठ से, ठीक है। या एक तरीका ये है कि तीन बटा आठ को ऐसा ही लिखा रहने दें और दूसरे वाले भिन्न को उलट दें, यानी सात बटा चार है तो इसे चार बटा सात लिख दें और जो भाग का चिन्ह था इसे अब हम गुणा में बदल देंगे। तो अब ये सवाल गुणा की तरह हो गया, तो पिछले सवालों की तरह करेंगे इसे। इन अंश की गुणा अंश से करेंगे तो चार तिया बारह और हर की गुणा हर से करेंगे तो आठ सत्ता छप्पन। हम इसे अभी भी सॉल्व कर सकते हैं। कैसे करेंगे, ये चार से कट जाएगा और ये भी चार से कट जाएगा, तो चार तिया बारह और इसे भाग करेंगे तो चार एक कम चार, एक बचा तो चार चौक सोलह। तो अब इसे हम हमने इसे सिंप्लीफाई कर लिया, सरलतम रूप में लिख लिया, तो ये हो जाएगा तीन बट्टा चौदह। तो हमारा आंसर होगा ये। एक सवाल और करते हैं, ये है तीन बट्टा पाँच और दो बट्टा तीन। तो हम इसकी या तो क्रॉस मल्टीप्लाई कर लें, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन तीन नौ और दो की गुणा पाँच से करेंगे तो दो पंजे दस। ये आंसर हो गया। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर करें।